नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की बहन श्वेता कृति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से शनिवार को अपने भाई के लिए न्याय की अपील की है। श्वेता ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक संक्षिप्त नोट लिखकर प्रधानमंत्री से उनके भाई की मौत के मामले को देखने और यह सुनिश्चित करने का आग्रह किया है कि साक्ष्यों के साथ कोई छेड़छाड़ न हो। उन्होंने लिखा कि हम बेहद साधारण परिवार से हैं, मेरे भाई का कोई गॉडफादर नहीं था। जब वह बॉलीवुड में था न ही मेरा हमारा कोई है। श्वेता ने कहा, आपसे अनुरोध है कि तत्काल इस मामले को देखते हुए सुनिश्चित करें कि वह सब कुछ सही ढंग से हो और किसी साक्ष्य के साथ छेड़छाड़ न की जाए। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटों में राज्य में मानसून सामान्य रहा। शहर के कई क्षेत्रों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार 3 अगस्त तक हल्के से मध्य बारिश के असर हैं। इसके साथ साथ वज्रपात की संभावना भी बनी हुई है। आपको बता दें कि 4 अगस्त से जोरदार बारिश होगी। 4 और 5 अगस्त को पूरे राज्य में जमकर बारिश होने की संभावना है। चौंसठ प्रतिशत अभिभावक चाहते हैं वैक्सीन बाद खुले स्कूल। झारखंड में संक्रमण का जाल तेजी से फैल रहा है। रोजाना बढ़ती संख्या से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। इस बीच करीब चौंसठ फीसदी अभिभावकों ने वैक्सीन आने के बाद स्कूल खोलने की इच्छा जताई है। राज्य सरकार ने सभी प्रकार के स्कूलों के अभिभावकों से संकट के बीच स्कूल खोलने को लेकर सुझाव मांगा था। आपको बता दें कि इस बीच बहत्तर हजार अभिभावकों ने ऑनलाइन सुझाव दिए हैं, जिसमें से छियालीस हजार अभिभावकों ने वैक्सीन आने के बाद स्कूल खोलने का सुझाव दिया। झारखंड में आज सात सौ अड़तीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो देवघर से एक सौ इकसठ, धनबाद छिहत्तर, दुमका अठारह, बोकारो पाँच, चतरा तीन, पूर्वी सिंहभूम तेरह, गिरिडीह अट्ठाईस, गोड्डा पंद्रह, गुमला अठारह, हजारीबाग बत्तीस, जामताड़ा पंद्रह, खूंटी बत्तीस, कोडरमा चौंतीस, पाकुड़ एक, palamu एक, रामगढ़ अड़तीस, रांची एक सौ उनचालीस, साहेबगंज छब्बीस, सरायकेला तैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम बाईस और गढ़वा से अट्ठाईस मरीज हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बारह हजार एक सौ चार है, जबकि पैंतालीस सौ तेरह लोग स्वस्थ हुए, एक सौ चौदह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सत्रह लाख इक्यावन हजार नौ सौ उन्नीस है, जबकि ग्यारह लाख छियालीस हजार आठ सौ उनासी लोग स्वस्थ हुए और सैंतीस हजार चार सौ तीन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चौवन हजार आठ सौ पैंसठ मिले हैं, जबकि इक्यावन हजार दो सौ बत्तीस लोग स्वस्थ। शनिवार को हजारीबाग से दो, गढ़वा से एक और रामगढ़ से एक मरीज की मौत हुई है। हालांकि शनिवार को ग्यारह की मौत की सूचना है, जबकि स्वास्थ्य विभाग के अनुसार चार की मौत हुई है। एक्टिव केस रांची सोलह सौ चौरानवे, पूर्वी सिंहभूम तेरह सौ छत्तीस, देवघर तीन सौ निन्यानवे, धनबाद तीन सौ नब्बे, गिरिडीह तीन सौ नवासी, हजारीबाग तीन सौ छब्बीस, कोडरमा तीन सौ एक, गढ़वा दो सौ तिहत्तर, रामगढ़ दो सौ सड़सठ, गुमला दो सौ पचपन, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ दो, चतरा एक सौ चौरानवे, palamu एक सौ सतासी, लातेहार एक सौ इकसठ, सरायकेला एक सौ इकसठ, पाकुड़ एक सौ साठ, साहिबगंज एक सौ सैंतीस, सिमडेगा एक सौ पैंतीस, बोकारो एक सौ एक।
पाँच अगस्त को रांची में मनेगा दीप उत्सव। अयोध्या राम मंदिर निर्माण के लिए पाँच अगस्त को होने वाले भूमि पूजन को लेकर झारखंड में काफ़ी उत्सव का माहौल है। भगवान श्री राम के भक्तों में इसका गवाह बनने को लेकर काफ़ी उत्सुकता है। इसके लिए जोर शोर से तैयारी चल रही है। आपको बता दें कि झारखंड की राजधानी रांची समेत पूरे प्रदेश में दीप उत्सव के रूप में इसे मनाए जाएँगे। रांची में पाँच अगस्त को लेकर तैयारी शुरू हो गई है। श्री महावीर मंडल डोरंडा की केंद्रीय समिति के संजय पोद्दार ने बताया कि पाँच अगस्त को दीपावली के रूप में मनाया जाएगा। राम भक्तों के लिए ये दिन ऐतिहासिक होगा। स्वतंत्रता दिवस का राजकीय समारोह को लेकर रांची डीसी एवं एसएसपी ने किया दो स्थलों का चयन। झारखंड में स्वतंत्रता दिवस के राजकीय समारोह के लिए दो में से एक जगह का चयन किया जाएगा। शनिवार एक अगस्त को रांची के उपायुक्त छवि रंजन एवं वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र कुमार झा ने स्वतंत्रता दिवस समारोह के आयोजन हेतु रांची के दो मुख्य स्थलों का मुआयना किया। इस दौरान उन्होंने डोरंडा स्थित जयपवन एवं मोराबादी स्थित बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम का मुआयना किया है। आदिवासियों के सशक्तिकरण के लिए मिला स्कॉच गोल्ड अवार्ड। भारत सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय को डीबीटी के माध्यम से छात्रवृत्ति देने और आदिवासियों को सशक्त बनाने के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला है। आपको बता दें कि छियासठवीं स्कॉच 2020 प्रतियोगिता का विषय डिजिटल गवर्नेंस के माध्यम से कोविड का मुकाबला कर रहा भारत था। जनजातीय कार्य मंत्रालय का यह प्रोजेक्ट डिजिटल इंडिया के सपनों को साकार करने, पारदर्शिता लाने के साथ साथ सेवाओं के वितरण को सुविधाजनक बनाने के लिए भारत सरकार की अटूट प्रतिबद्धता की दिशा में एक कदम है। झारखंड के मछली कारोबारियों को मिलेगा अनुदान। झारखंड के खुदरा मछली विक्रेताओं को बाइक, आइस बॉक्स और कटिंग टूल्स खरीदने पर 25 फीसदी का अनुदान मिलेगा। यह अनुदान केंद्र सरकार दे रही है। इसके लिए मछली विक्रेताओं को 5 अगस्त तक जिला मत्स्य कार्यालय में मछली बिक्री करने का प्रमाण पत्र तथा फोटो जमा करना अनिवार्य होगा। राज्य के बेरोजगार युवाओं को सरकार दे बेरोजगारी भत्ता। आजसू आजसू के प्रदेश उपाध्यक्ष ने वर्तमान के युवाओं की मनोदशा, रोजगार के सीमित होते अवसर और उनके भविष्य को लेकर चिंता जाहिर की है। उन्होंने शनिवार को कहा कि वर्तमान संक्रमण ने युवाओं से उनके एक वर्ष को छीन लिया। सारे संस्थाएँ भी बंद है, रोजगार सृजन ठप है, लेकिन युवाओं की उम्र अपनी ही रफ्तार से आगे बढ़ रही है। ऐसे में निजी क्षेत्र में भी रोजगार सीमित होते जा रहे हैं। वर्तमान की हमारी राज्य सरकार जो युवाओं से कई वादे करके सत्ता तक पहुँची थी, सत्ता में आते ही युवाओं के प्रति गंभीर नहीं दिख रही।
राज्य
सरकार ने युवाओं को सालाना बहत्तर हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता देने की बात की थी, जो युवाओं से किए गए वादे को पूर्ण करने का यह उपयुक्त समय है, क्योंकि आज सभी युवाओं के पारिवारिक आय में कमी आई है।
झारखंड में रक्षाबंधन बाद हो सकता है संपूर्ण लॉकडाउन। झारखंड में हाल के दिनों लगातार बढ़ते संक्रमण को देखते हुए एक बार फिर यहां संपूर्ण लॉकडाउन लागू हो सकता है। उच्च स्तर पर इसे लेकर मंथन चल रहा है। चर्चा है कि 31 जुलाई से शुरू हुए जांच के विशेष अभियान के परिणाम के मूल्यांकन करने के बाद सरकार इस पर निर्णय ले सकती है। इस पर अंतिम निर्णय मुख्यमंत्री hemant Soren लेना है। संभावना जताई जा रही है कि रक्षाबंधन बाद राज्य में कुछ समय के लिए संपूर्ण लॉकडाउन हो सकता है। यह एक सप्ताह या पंद्रह दिनों के लिए हो सकता है। पुलिस कर्मियों को आदेश, जांच रिपोर्ट आने के बाद दफ्तर आए। झारखंड पुलिस मुख्यालय ने संक्रमण रोकने के लिए नया नियम बनाया है। डीआईजी कार्मिक ए विजय लक्ष्मी ने आदेश जारी किया है कि पुलिस मुख्यालय के सभी अवर सचिव, शाखा पदाधिकारी, शाखा प्रभारी अपने अधीन कार्यरत पुलिसकर्मियों को बताएंगे कि संक्रमण जांच कराने के तुरंत बाद उन्हें मुख्यालय नहीं आना है। पुलिस कर्मियों को ताज़ा आदेश में कहा गया है कि वह तब तक ऑफिस नहीं आएंगे जब तक उनकी रिपोर्ट निगेटिव नहीं आ जाती। डॉक्टर के लिए इंटरव्यू में आने वाले अभ्यर्थियों को 14 दिन की होम क्वारंटाइन में छूट। राज्य में 380 डॉक्टर की नियुक्ति के लिए इंटरव्यू में बाहर से आने वाले अभ्यर्थियों को होम क्वारंटाइन में नहीं रहना होगा। राज्य सरकार ने दूसरे राज्यों से आने वाले ऐसे अभ्यर्थियों को होम क्वारंटाइन में छूट दी है। गृह कारा व आपदा प्रबंधन विभाग के निर्देश के बाद झारखंड लोक सेवा आयोग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। आपको बता दें कि 5 अगस्त से मेडिकल ऑफिसर के 380 पदों के लिए इंटरव्यू शुरू होना है। हड़ताल से मनरेगा मजदूर परेशान, बीजेपी। भाजपा ने राज्य में मनरेगा कर्मियों की हड़ताल पर चिंता जाहिर की है। प्रदेश प्रवक्ता अमित कुमार ने कहा है कि संक्रमण धीरे धीरे विकराल महामारी का रूप लेते जा रहा है। एक ओर पूरे राज्य में स्वास्थ्य व्यवस्था चरमा गई है, वहीं अब मनरेगा कर्मी हड़ताल पर चले गए हैं। पूरे राज्य में जहां पाँच लाख मनरेगा मजदूर काम कर रहे थे, वहीं अब संख्या घटकर दो लाख के आसपास आ गई है। सबसे ज़्यादा चिंता प्रवासी मजदूरों को लेकर है। इस मामले में मुख्यमंत्री को हस्तक्षेप करते हुए समस्या का निदान निकालना चाहिए। ढुल्लू महतो जेल से बाहर आते ही धनबाद जेल का काला चिट्ठा खोला। धनबाद जेल से बाहर निकलते ही विधायक ढुल्लू महतो ने जेल का काला चिट्ठा खोला है। बागमारा विधायक ढुल्लू महतो करीब तीन महीने बाद धनबाद जेल से छूटने के पश्चात जेल की कुव्यवस्था के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने कहा कि जेल में एक हजार से अधिक कैदी बंद हैं, लेकिन 300 कैदी की स्थिति बद से बदतर है। विधायक ढुल्लू महतो ने कहा कि जेल में कैदी के जाते ही कारा अधीक्षक द्वारा कैदियों को डरा धमकाया जाता है। कैदी के पीछे सरकार 15 से 20 रुपए तक खर्च नहीं कर रही। रांची रेल मंडल के सभी स्टेशनों पर निःशुल्क वाईफाई। रांची रेल मंडल के टाटेसिलवे स्टेशन पर वाईफाई कमीशन के साथ ही रांची रेल मंडल के सभी 45 स्टेशनों पर निःशुल्क वाईफाई की सुविधा उपलब्ध हो गई है। रेलवे सूत्रों ने शनिवार को यह जानकारी देते हुए बताया कि आज के इस डिजिटल युग में इंटरनेट संचार का एक महत्वपूर्ण साधन है तथा करोड़ों लोग इसका उपयोग करते हैं।
अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देना हमारी प्राथमिकता, खूंटी उपायुक्त। खूंटी उपायुक्त बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत शनिवार को पानी रोको पौधा रोपो अभियान की शुरुआत करते हुए कहा कि कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से हम अधिक से अधिक लोगों को रोजगार दे सकेंगे और जल एवं मृदा संरक्षण के कार्यों से गाँव का पानी गाँव में और खेत का पानी खेत में ही रहेगा। इससे हम जिले के प्रत्येक गाँव एवं टोला में वर्षा जल का संरक्षण कर भूजल को रिचार्ज करने में सफल हो सकेंगे। किसान सीखेंगे खेती की नई तकनीक। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय किसानों को जिलों में स्थित कृषि विज्ञान केंद्रों को प्रशिक्षण, कर्मशाला, कार्यशाला आदि जैसे प्रसार गतिविधियों को आईसीटी टूल्स के माध्यमों जैसे गूगल मीट, फेसबुक और व्हाट्सएप आदि से खेती की नई तकनीक और फसलों के प्रबंधन सिखाएगी। विश्वविद्यालय के प्रसार शिक्षा निदेशक डॉक्टर जगन्नाथ उरांव बताया कि संक्रमण के कारण किसानों को दिए जाने वाले ऑन कैंपस प्रशिक्षण को रोकना पड़ा है, मगर चालू खरीफ मौसम में यह किसानों को प्रशिक्षण ऑनलाइन चालू रखेंगे। बोकारो के गोमिया प्रखंड के सेविका ने बकाया मानदेय भुगतान की सरकार से की मांग। बोकारो जिला के गोमिया प्रखंड अंतर्गत कुंदा आंगनवाड़ी केंद्र अपर टोला कोड नंबर 910 प्रखंड के रहने वाली रीता देवी ने 2017 माह का जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई का मानदेय बकाया रह जाने की बात कही है। उन्होंने कही कि आज तक मानदेय का भुगतान नहीं हुआ। रीता देवी के अनुसार प्रखंड में तीन बार जबकि जिला में दो बार आवेदन दे चुकी है। उन्होंने सरकार से जल्द से जल्द बकाया मानदेय की भुगतान करने की मांग की। सरजू राय ने मेन हॉट घोटाला की जाँच के लिए एसीबी को लिखा पत्र। विधायक सरजू राय बहुचर्चित मेन हॉट नियुक्ति घोटाले को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास पर शिकंजा कसने जा रहे हैं। वे शुक्रवार को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के आरक्षी महानिदेशक नीरज सिंह से मुलाकात कर इस घोटाले की जाँच का अनुरोध किया है। उन्होंने अपने पत्र में 18 बिंदुओं पर घोटाले को पूरी घटना विस्तार से लिखते एसीबी को सौंपा है। झारखंड में शुरू हुआ जाँच का महाअभियान। राज्य में बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सभी जिलों में शुक्रवार से तीन दिनों का विशेष जाँच अभियान शुरू किया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने अभियान के तहत सभी जिलों में संक्रमण जाँच के लिए लक्ष्य निर्धारित कर दिया है। इसके आधार पर शुक्रवार से सैंपल कलेक्शन और जाँच शुरू की गई है। झारखंड में मास्क नहीं तो सजा का अध्यादेश गवर्नर के पास। झारखंड संक्रमण रोग अध्यादेश 2020 राज्यपाल को भेज दिया गया है। सरकार ने इस अध्यादेश को पिछले दिनों मंजूरी दी थी। इसमें मास्क नहीं लगाने तथा लॉकडाउन के नियमों को नहीं मानने पर जेल और जुर्माना का प्रावधान है। कैबिनेट से मंजूरी के बाद विधि विभाग ने इसे राज्यपाल से मंजूरी के लिए भेजा है। आपको बता दें कि राज्यपाल की मंजूरी के बाद यह राज्य में लागू हो सकेगा।
रांची उपायुक्त ने 1950 कॉल सेंटरों का निरीक्षण किया। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने शनिवार को जिला टोल फ्री नंबर 1950 सेंटर का निरीक्षण किया। निरीक्षण के लिए पहुँचते ही उन्होंने सबसे पहले शिफ्ट में कार्यरत कर्मचारी एवं अधिकारियों की उपस्थिति का जायजा लिया। इसके अतिरिक्त उन्होंने कॉल सेंटर से प्रतिदिन किए जा रहे कॉल एवं उनके दैनिक प्रतिवेदन की जांच की। टाटा स्टील में शुरू हो सकती है प्लाज्मा थेरेपी, दो लोगों ने किया प्लाज्मा दान। जमशेदपुर शहर में प्लाज्मा दान की प्रक्रिया शुरू हो गई है। शुक्रवार को टाटा स्टील के दो कर्मचारी ने जमशेदपुर ब्लड बैंक में प्लाज्मा दान किया। कोल्हान के पहले प्लाज्मा डोनर मनेश्वर नायक बने हैं। इसके बाद जयप्रकाश ने भी प्लाज्मा दिया है। शनिवार से टाटा मुख्य अस्पताल में प्लाज्मा थेरेपी शुरू होने की बात कही जा रही है। हालांकि अभी इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.